हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब बढ़िया होंगे। आज मैं आपके लिए ना एक सिंधी स्नैक्स की रेसिपी लेकर आई हूँ। आज मैं बनाऊंगी आलू टुक्का। लिखा तो इसे आलू टुक जाता है, लेकिन कहा आलू टुक्का जाता है। और आप सबका एक बार फिर से स्वागत है cooking shooking India by Shagun में। तो आलू टुक्का बनाने के लिए मैंने यहाँ पे ना आलू ले लिए हैं। तो मेरे पास इसी साइज़ के आलू थे तो मैंने इस साइज़ के आलू लिए हैं। ये मीडियम साइज़ है। अगर आपके पास ना इससे छोटे साइज़ के आलू हों तो आप इससे छोटे साइज़ के आलू लेके ना इसे इस तरह से पार्ट्स में डिवाइड कर दें। आप चाहें तो इसे यहाँ पे ना दो से तीन पार्ट में भी डिवाइड कर सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पे दो पार्ट में डिवाइड कर रही हूँ क्योंकि मुझे हर पार्ट में ना छिलके की जो कोटिंग है वो चाहिए। और इस रेसिपी को ना छिलकों के साथ ही बनाया जाता है, तो आलू के छिलके को ना हमें यहाँ पे रिमूव नहीं करना है। तो इसे इस तरह से ना हम हर आलू को टू पार्ट्स में डिवाइड कर लेंगे। अगर छोटे साइज़ के आलू हों तो बहुत बढ़िया, अदरवाइज़ इस साइज़ के आलू को भी ना आप दो से तीन पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं। तो इस तरह से कट लगाने के बाद ना मैंने एक खुले बर्तन में पानी ले लिया है और अब इस पानी में ना मैं ऐड कर दूंगी नमक। तो ये नॉर्मल टेम्परेचर का पानी है, गर्म नहीं है, नॉर्मल पानी है, वो मैंने यहाँ पे लिया है। तो अब मैं इसमें ना थोड़ा सा नमक ऐड करूँ कर दूँगी। तो मैंने हाफ़ टेबल स्पून जो है ना नमक ऐड करने के बाद उसे अच्छे से ना इसमें मिक्स कर लिया है। ऐसा करने से ना अच्छे से आलू के अंदर थोड़ा सा नमक का फ्लेवर भी चला जाता है और आलू में जो भी एक्स्ट्रा स्टार्च होता है ना, अगर हम आलू को कट करने के बाद उसे इस तरह से पानी में भिगो देते हैं ना, तो आलू का एक्स्ट्रा स्टार्च जो है वो निकल जाता है, जो बहुत इंपॉर्टेंट है। तभी आलू जो है ना वो क्रिस्पी बनेंगे। तो इस तरह से ना मैं सारे कटे हुए आलूओं को इस पानी में रख दूँगी दस से पंद्रह मिनट के लिए। आप चाहें तो आधे घंटे के लिए भी इसे एज it is छोड़ सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पे पंद्रह मिनट के लिए इसे रखूँगी। तो ये प्रैक्टिस ज़रूर करनी चाहिए। जब भी आप आलू कट करते हैं ना, उसे इस तरह से पानी के अंदर ऐड कर दे तो स्टार्च भी निकल जाएगा और आलू का जो रंग है ना वो भी चेंज नहीं होता। यहाँ मैंने ऑयल गर्म होने के लिए रख दिया है। तो ऑयल को ना हमें अच्छे से पहले गर्म कर लेना है। ऑयल अच्छे से गर्म हो जाएगा ना, उसके बाद ही हम बाकी की चीज़ों को करेंगे। और Friends, agar aapko meri videos अच्छी लगें तो वीडियो के नीचे like का बटन है, उसे प्रेस ज़रूर करें। चैनल पे नए हैं subscribe ज़रूर करें, बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं मैंने आलू को ना ऑयल में ऐड कर दिया है फ्राई होने के लिए। तो जब भी इस तरह से ना डायरेक्ट पानी में से निकाल के आप आलू ऐड करते हैं ना ऑयल में, तो बहुत ध्यान से इसे ऐड करें, क्योंकि जैसे ही आलू ऐड करेंगे ना जो ऑयल है वो बाहर की तरफ आ सकता है। तो कढ़ाई को ना बहुत ज़्यादा ऑयल से फिल ना करें, बस इसे आधा ही फिल करें और इस तरह से एक एक करके आलू जो है ना वो इसमें ऐड करें या छोटे बैचेज़ में आलू को फ्राई करें। तो आलू को इस तरह से हमें डायरेक्ट पानी में से निकाल के ना इसमें फ्राई करना है। ऐसा नहीं करना है कि आलू के मॉइस्चर को रिमूव नहीं करना है, डायरेक्ट हम इसे इस तरह से ऐड करेंगे। और अब हम इसे ना अच्छे से फ्राई होने देंगे, लेकिन इतना ही फ्राई करना है कि ये ओवर कुक ना हो या ये गले ना, हल्के कच्चे रहें तो उतना ही हम इसे फ्राई करेंगे। तो देखिए यहाँ पे मैंने सारे जो आलू हैं ना इसमें ऐड कर दिए हैं और अब मैं इन्हें एक बार यहाँ पे पलट रही हूँ।
तो इन्हें हमें यहाँ पे ना पूरी तरह से गलाना नहीं है, पूरी तरह से पकाना नहीं है, बस जब ये एट्टी, सेवेंटी से एट्टी परसेंट तक पक जाएंगे ना, बस उतना ही हम इसे फ्राई करेंगे। इस बात का आपको ध्यान रखना है। अगर ओवर कुक कर देंगे ना तो फिर ये अपनी शेप को नहीं रख पाएंगे। आलू तो आप देख सकते हैं यहाँ पे फ्राई हो रहे हैं, तो आलू को तो हम फ्राई होने देते हैं और जब तक आलू फ्राई होते हैं इसमें ऐड करने के लिए ना झटपट एक मसाला तैयार कर लेते हैं। aloo tuk का बहुत ही टेस्टी रेसिपी है। तो मसाला बनाने के लिए ले लें एक टीस्पून देगी मिर्च एक बॉल में, इसी के साथ इसमें ऐड कर दें एक टीस्पून काली मिर्च का पाउडर। नेक्स्ट इसमें ऐड कर देंगे एक टीस्पून चाट मसाला। चाट मसाले से एक चटपटापन आएगा, तो आप ये मतलब इमेजिन कर सकते हैं कितनी यमी रेसिपी है। इसी के साथ इसमें जाएगा अमचूर पाउडर एक टीस्पून। तो एकदम चटपटी क्रिस्पी सी ना ये रेसिपी बनती है। साथ ही में मैं थोड़ी सी लाल मिर्च ऐड कर रही हूँ। पहले मैंने देगी मिर्च ऐड की थी, तो एक टीस्पून लाल मिर्च भी यहाँ पे ऐड कर दी है और एक टीस्पून ही नमक ऐड कर दिया है। और अब इन चीज़ों को ना अच्छे से यहाँ पे मिक्स कर लेना है। तो ये है हमारा झटपट मसाला तैयार, जो aloo tuk के साथ सर्व किया जाएगा। बहुत ही यमी ये रेसिपी है, चटपटी सी करारी सी यमी, मज़ा आ जाएगा आपको। तो देखिए आलू को ना यहाँ पे फ्राई होते चार से पाँच मिनट जो है ना वो हो गए हैं। आलू का कलर आप देख सकते हैं कितना चेंज हो गया है, लेकिन अभी जो आलू है ना पूरी तरह से फ्राई नहीं हुए हैं, पूरी तरह से ये गले नहीं हैं। तो इस तरह से आप फॉग इसमें ना इंसर्ट करके देख सकते हैं। तो फॉग जो है वो इसमें इंसर्ट तो हो रहा है, लेकिन अंदर तक इंसर्ट नहीं हो रहा है। तो इतनी ही इसी परसेंटेज में जो हमें आलू को है ना फ्राई करना है। तो अब हम इसे बाहर निकाल लेंगे और अब हम आगे का प्रोसीजर करेंगे। तो पहले आलूओं को ना बाहर निकाल लेते हैं। तो थोड़ा सा ध्यान से आप इन्हें बाहर निकालें। अब देखिए आलू जो है ना मैंने सारे बाहर निकाल लिए हैं, सारे फ्राई कर लिए हैं और इन्हें मैंने बाहर निकाल लिया है। तो अब हम क्या करेंगे ना, इन्हें पहले हम ठंडा कर लेंगे। तो पाँच से दस मिनट के लिए ना हम इन्हें एज it is छोड़ देंगे, थोड़ा ठंडा होने देंगे। तो मैं आपको यहाँ पे ना एक फॉक इंसर्ट करके दिखाती हूँ। देखिए इस तरह की जो कंसिस्टेंसी आलू की हमें चाहिए, इतना ही पका हुआ आलू जो है ना हमें चाहिए। तो देखिए अभी ये काफ़ी टेंडर भी है, बिल्कुल भी मतलब गला नहीं है, अभी थोड़ा कच्चा है। तो ये इतना ही हमें इसे ना पकाना है। और अब हम क्या करेंगे ना, पाँच मिनट के बाद देखिए मैं आपको दिखाती हूँ, एक आलू इस तरह से लेंगे और इसे इस तरह से ना हम रख देंगे। देखिए इस तरह से मैंने इसे रख दिया और अब इस तरह की एक फ़्लैट कटोरी ले लें और इसे प्रेस कर लें। तो देखिए आराम से ही ना ये प्रेस हो रहा है, लेकिन ये बहुत ज़्यादा गला नहीं है, तो ये अपनी शेप को ना होल्ड करेगा। तो इस तरह से ना हम सारे आलूओं को जो है ना प्रेस कर लेंगे।
तो इसीलिए मैं आपको शुरू में कह रही थी कि अगर इससे छोटे साइज़ के आपको आलू मिल जाए ना तो बहुत अच्छा हो जाएगा, आराम से वो प्रेस हो जाते हैं। थोड़े बड़े साइज़ के आलू थे ना तो इन्हें प्रेस करना थोड़ा सा मुश्किल हो रहा है, लेकिन अगर छोटे साइज़ के होंगे ना तो आराम से प्रेस हो जाएंगे और शेप को भी ना वो अपनी होल्ड करेंगे। तो सारे आलूओं को ना मैंने इसी तरह से प्रेस कर लेना है। तो एक एक करके सारे आलू इसी तरह से प्रेस कर लें। आप चाहें तो ऑपोजिट साइड से भी इसे प्रेस कर सकते हैं इस तरह से देखिए, लेकिन अगर दूसरी तरफ से करेंगे ना तो ज़्यादा अच्छे से हो जाते हैं। और अब हम क्या करेंगे ना, इन्हें फिर से फ्राई कर फ्राई कर लेंगे। तो देखिए यहाँ पे मैंने इन्हें दोबारा से ना ऑयल में ऐड कर दिया है। तो आप चाहें ना तो इसे तीसरी बार भी फ्राई कर सकते हैं, ओवर क्रिस्पी हो जाएंगे। आलू टुकना एक सिंधी स्नैक की रेसिपी है। ये बहुत ही यम्मी, चटपटी, करारी, क्रिस्पी बनती है। बाहर से एकदम क्रिस्पी, अंदर से एकदम करारे। तो इसे ना छिलके के साथ बनाएंगे ना तो और भी ज़्यादा क्रिस्पीनेस आती है। लेकिन अगर आप चाहें तो आप आलू के छिलके को ना रिमूव करके भी बना सकते हैं, लेकिन छिलके के साथ तो इसका टेस्ट जो है ना वो एकदम औसम आता है। बस आलू अच्छे से धुले हुए होने चाहिए। अच्छे से आलू को वॉश करने के बाद, इसे कट करने के बाद आप सारा प्रोसीजर जो है वो फॉलो कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे जो मैंने आलू हैं दोबारा से ऑयल में ऐड कर दिए हैं। इन्हें मैं अच्छे से फ्राई कर लूँगी जब तक अच्छे से ये पक ना जाए और इसमें ना गोल्डन कलर ना आ जाए। तो इतना हमें इसे फ्राई करना है। आप चाहें तो इसे थर्ड टाइम भी फ्राई कर सकते हैं, ये टोटली आप पे डिपेंड करेगा। लेकिन मैं इसे दो बार ही फ्राई कर रही हूँ क्योंकि दो बार में ही अच्छे से ये क्रिस्पी और कुरकुरे हो जाते हैं। अब हम इसे इस तरह से चलाते हुए दोनों तरफ से ना बढ़िया फ्राई कर लेंगे। तो आपके घर में कोई छोटी मोटी पार्टी हो, बर्थडे पार्टी हो, किट्टी पार्टी हो ना, आप ये स्नैक की रेसिपी ज़रूर बना करके ट्राई करें। यकीन मानिए आपके गेस्ट को ना ये बेहद पसंद आएगी। बनती ही इतनी लाजवाब है ना कि इसका स्वाद जो है वो मुंह में एकदम, मतलब आप एक एक खाएंगे ना और जब तक पूरी प्लेट ख़त्म नहीं हो जाएगी ना तब तक आप इसे खाते जाएंगे। इतने यमी ये बनते हैं और इसमें कुछ ज़्यादा इन्वेस्टमेंट भी नहीं है। सिर्फ आलू आपको लेने हैं, फ्राई करने हैं और सर्व करने हैं और थोड़ा सा मसाला ऐड करना है। बस इतनी सी ही ये रेसिपी है जो बन भी झटपट जाती है और खाने में तो औसम लगती है। तो मेरे कहे पे आप इस रेसिपी को ना एक बार ट्राई ज़रूर करें। ये सिंधी कुजीन की ना बहुत ही फेमस रेसिपी है। तो ये देखिए आप देख सकते हैं आलू का जो कलर है ना पहले से कितना चेंज हो गया है, लेकिन अभी मुझे ये थोड़े से कम वो लग रहे हैं क्रिस्पी, तो मैं इसे एक बार फिर से ऑयल में ऐड करके ना अच्छे से फ्राई कर रही हूँ। तो जब तक ये बढ़िया से क्रिस्पी नहीं हो जाएंगे ना तब तक हमें इसे फ्राई करना है। और अब देखिए आलू जो है वो फ्राई हो गए हैं, तो मैं इन्हें यहाँ पे निकाल रही हूँ और आप देख सकते हैं इनका कलर पहले से कितना चेंज हो गया है। तो इसी तरह से ना मैं बाकी के आलू भी फ्राई कर लूँगी। सेम यही प्रोसीजर जो मैं पहले किया बस उसी तरह से मैं इन्हें भी दोबारा फ्राई कर लूँगी। तो है ना एकदम आसान रेसिपी, कुछ करना ही नहीं है, आलू फ्राई करने हैं बस इतनी सी रेसिपी है, बन झटपट जाती है, बहुत ही यमी रेसिपी है। तो देखिए आलू मैंने यहाँ पे सारे फ्राई कर दिए, आप देख सकते हैं कितने क्रिस्पी ना ये लग रहे हैं। अगर मैं आपको सुना सकती ना तो ज़रूर सुनाती, और अगर आप इसे टेस्ट कर सकते ना तो मैं आपको टेस्ट भी ज़रूर कराती।
कि ये कितने यमी है। और अब ये जो मसाला हमने बना करके रेडी किया था ना, ये मैं इसके ऊपर ऐड कर दूँगी। तो ये टोटली ना आपके टेस्ट पे डिपेंड करता है, आपको कितना तेज़ मसाला इसमें चाहिए, उस हिसाब से आप इसमें ना मसाला ऐड कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे दो से तीन टीस्पून जो है ना वो मसाला ऐड करूँगी। अगर आपको ज़्यादा चटपटा, ज़्यादा तीखा, ज़्यादा क्रिस्पी पसंद हो आप उस हिसाब से ऐड कर सकते हैं। मैं यहाँ पे तीन टीस्पून जो है ना वो मसाला ऐड कर रही हूँ। और मसाला ऐड करने के बाद अब हमें इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है, क्योंकि अभी ये गर्म है और इनके ऊपर ऑयल भी है। हमने टिश्यू पेपर का यूज़ नहीं किया है, आपने देखा होगा। तो टिश्यू पेपर का इसमें यूज़ ना करें, अदरवाइज़ जो मसाला है ना वो आलू के ऊपर अच्छे से बाइंड नहीं होगा, आलू से चिपकेगा नहीं। तो देखिए हमारा जो aloo tuk है वो बन कर के रेडी हो गया है। इसे सर्व करें, अंदर से एकदम सॉफ्ट, बाहर से एकदम क्रिस्पी, और आलू जो है ना वो पूरी तरह से अंदर तक गले हुए होते हैं। बहुत ही यम्मी रेसिपी है, चटपटी करारी रेसिपी। तो एक मैं आपको यहाँ पे तोड़ के दिखाती हूँ। देखिए बाहर से तो ये एकदम क्रिस्पी है, अंदर से एकदम सॉफ्ट है, आलू पूरी तरह से गल गए हैं। बहुत ही यम्मी रेसिपी है। तो फटाफट से इस रेसिपी को ट्राई करें। Thank you for watching.